नमस्कार, मैं Geetanjali Verma, assistant professor drawing and painting, S M M government girls college Bhilwara. B final के थ्योरी पार्ट में आज हम श्री रत्नाकर विनायक साखलकर जी का अध्ययन करेंगे। रत्नाकर विनायक साखलकर जो कि नाना जी के नाम से भी जाने जाते हैं। आपका जन्म एक मराठी संभ्रांत परिवार में 28 फरवरी 1918 को रत्नागिरी नामक नगर में हुआ। आपके पिता डिप्टी कलेक्टर थे। साखलकर जी बचपन से ही चित्रकला में रुचि रखते थे। महाराष्ट्र में पुणे के हाई स्कूल में वार्षिक प्रदर्शनी में आपके चित्र को प्रथम पुरस्कार दिया गया। उनके जी, आपके जीवन में यह पहला अवसर था जब आपको पुरस्कृत किया गया। किंतु परंपरागत परिवार होने के कारण आप चित्रकला के स्थान पर कानून की शिक्षा का अध्ययन करने के लिए मजबूर हुए। अपनी इस असीम इच्छा शक्ति के कारण आपने sir J J school of arts में स्वयं पाठी छात्र के रूप में फाइन आर्ट का डिप्लोमा लिया और आर्ट मास्टर ट्रेनिंग की परीक्षा पास करके दयानंद महाविद्यालय के प्राध्यापक बने। 1953 में श्री साखलकर दयानंद महाविद्यालय में स्नातक चित्रकला विभाग के विभागाध्यक्ष के रूप में पदस्थापित हुए और अपने अथक प्रयत्नों के द्वारा 1964 में श्री दत्तात्रेय दत्तात्रेय वाबले के सहयोग से आपने विभाग को स्नातकोत्तर विभाग में उन्नत किया। 25 वर्ष की अवधि में अनेक प्रतिभावान छात्र आपसे शिक्षा लेकर कला जगत में स्थापित हुए। कला के रचनात्मक और साहित्यिक दोनों पक्षों में आपने निरंतर उल्लेखनीय कार्य किया। 1970 में आपकी एक पुस्तक प्रकाशित हुई, आधुनिक कला का इतिहास और दर्शन। यह पुस्तक हिंदी जगत में प्राध्यापकों, छात्रों व आलोचकों के लिए महत्वपूर्ण है। चित्रकला के सृजनात्मक क्षेत्र में आपने चित्रकृति सृजन करने के उद्देश्य से कभी चित्रण नहीं किया, अपितु आपका मानना था कि आप आर्ट को अनुभव करने के लिए रूपाकारों और रंगों व तुलिकाओं का प्रयोग करने बैठते हैं तो जो कुछ भी बनता वही आपकी कृति होती, जिसमें आपके बनाए हुए कई चित्रों में विषय वस्तु गौण है, किंतु तूलिका संचालन व रंगों का प्रयोग अधिक महत्वपूर्ण है। कई चित्रों को देखकर लग, लगता है कि वे आप वे रूपाकारों की मौलिकता से भी प्रभावित हुए, जैसे उनका चित्र ऋषभ।
इसमें उनकी ऋषभ की आकृति, आकार में समाहित लय और शरीर सौष्ठव दोनों गुण सफल को सफलतापूर्वक दर्शाते हैं। यह छोटे आकार का चित्र है और पोस्टर रंगों में बना है। ऐसे ही चित्रों में उनका चित्र फकीर, वापसी, विश्राम, मदार पहाड़ी और मदार की ओर आदि दृश्य चित्र हैं। जो दृश्य चित्रित हुए हैं, वे प्राकृतिक जगत से अलग नैसर्गिक गुणों से परिपूर्ण अभिव्यक्ति करते हैं। उनके कुछ व्यक्ति चित्रों में आधुनिक चित्रकारों की प्रयोगवादिता का इन पर प्रभाव पड़ा। उनकी एक कृति जैन साध्वी सुरमई वातावरण को ग्रहण किए है। पृष्ठभूमि में नग, नगर की ऊँची ऊँची बिल्डिंगों का आभास है। आकाश में चंद्रमा का होना किसी प्रकाश पुंज की तरह अंकित है। सिरहाने की ओर बना हुआ वृक्ष उसके अकेलेपन का साथी लगता है। पेड़ के पास वे श्वेत परिधान पहने हुए निश्चिंतता से सो रहा है, वह सो रहा है। इस चित्र पर पश्चिम के यथार्थवादी चित्रों का प्रभाव है। इसी तरह माँ नामक एक पोर्ट्रेट अभिव्यंजनावादी शैली का है। इस चित्र में उन्होंने अपनी माँ के अंतिम दिनों की मानसिक अवस्था को नारी जन्य निश्चलता दृष्टिगोचर होते हुए बनाया है। मुखाकृति का रूप विकृत होते हुए भी विशेष भाव दिखता है। इनके चित्र दर्शकों से अधिक श्रोता को प्रभावित करते हैं। इनकी चित्र समीक्षाएँ, कला चर्चा व अध्ययन के गुण तत्व समाचार पत्रों में प्रकाशित होते रहे हैं। राजस्थान में चित्रकला के क्षेत्र को उन्होंने अजमेर में प्रतिष्ठा दी। अक्टूबर 2012 को उन्हें उनकी पुस्तक आधुनिक चित्रकला का इतिहास के पंद्रह संस्करण प्रकाशित होने तथा राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की सबसे लोकप्रिय पुस्तक होने के कारण प्रतिष्ठित प्रज्ञा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 1989 में राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा आपको कलाविद की उपाधि भी दी गई। 2012 में अजमेर में ही आपका देहावसान हो गया। आपके अन्य चित्र जो कि महत्व रखते हैं, उनमें जीवन, सौहार्द, संयोजन, बारादरी और प्रसाधन आदि हैं, जिनमें आपका, आपकी कला संवेदना, आपका कला के प्रति विशेष लगाव और आपकी महारत दिखाई देती है। धन्यवाद।